Students, we are going to start chapter second, nine class maths. Chapter name is polynomials. आज हम डिस्कस करेंगे इंट्रोडक्शन पार्ट चैप्टर सेकंड का और इसकी एक्सरसाइज टू पॉइंट वन। सबसे पहले आपको चैप्टर का नाम जैसे कि आपको नजर आ रहा है polynomials है। सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा polynomials होता क्या है। पॉली का मीन्स होता है मैनी, पॉली मीन्स क्या है मैनी, और नोमियल्स का मीन्स क्या होता है टर्म्स। नोमियल्स का मीन्स क्या है टर्म्स। तो पॉलिनोमियल क्या है, एक ऐसी चेन है जिसके अंदर बहुत सारी क्या होती है टर्म्स यूज होती हैं। It is the chain of, किसकी चेन है ये, सीक्वेंस किसकी है, टर्म्स की सीक्वेंस। अभी बताएंगे आपको टर्म्स क्या है। और जो भी हमारी टर्म्स है वो एक दूसरे के साथ पॉजिटिव या नेगेटिव साइंस के थ्रू जुड़ी रहती है polynomials के अंदर। जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे लिख दिया है फोर एक्स, एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ पे लिख दिया मैंने फोर एक्स। फोर एक्स में क्या है, इसके अंदर हमारे पास एक तो नंबर है जिसको हम क्या बोलते हैं, इस फर्स्ट पार्ट को हम बोलते हैं नंबर बोल दो या इसको क्या बोलते हैं हम कोफिशिएंट। और जो आपका सेकंड पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं वेरिएबल। ये क्या है वेरिएबल। अब देखो जो भी आपका कोफिशिएंट है वो हमेशा क्या होगा, वन टू थ्री किसी भी नंबर सिस्टम के अंदर से होगा हमारा। और जो आपका एक्स है, एक्स क्या है वेरिएबल, एक्स क्या होगा आपका अल्फा अल्फाबेट्स जो आपके होते हैं ए टू जेड तक आप यहाँ पे कोई भी सिंबल यूज कर सकते हो। ये आपका वेरिएबल पार्ट होगा और ये आपका कैसा पार्ट है, कोफिशिएंट पार्ट है, जिसमें कोफिशिएंट और जो वेरिएबल है उसके प्रोडक्ट को हम क्या बोलते हैं, टर्म बोलते हैं। इस पूरे को इकट्ठा फोर एक्स को क्या बोला जाएगा, टर्म। फोर एक्स क्या है, एक टर्म है जिसके अंदर क्या है, प्रोडक्ट है हमारे पास, किसका प्रोडक्ट, कोफिशिएंट का और वेरिएबल का, मतलब किसी नंबर का और वेरिएबल का। टर्म क्या है हमारे पास, it is the product of, किसका प्रोडक्ट है ये टर्म, किसका प्रोडक्ट है, कोफिशिएंट का, दिख रहा है आपको कोई भी नंबर है कोफिशिएंट हमारे पास नंबर सिस्टम का, और किसका, वेरिएबल का। हमारे पास इन दोनों का क्या है, ये प्रोडक्ट है, उसी को हम क्या बोलते हैं, टर्म। और पॉलिनोमियल के अंदर क्या होता है, चेन होती है, मतलब कई सारी टर्म्स होती है हमारी, और उसको हम क्या बोलेंगे, पॉलिनोमियल। जैसे मैंने अभी और एग्जाम्पल ले लिए यहाँ पे, अभी मैंने लिख दिया यहाँ पे ओनली फोर ले लिया मैंने, यहाँ पे थ्री एक्स ले लिया मैंने, यहाँ पे नाइन एक्स ले लिया है, फिफ्टीन एक्स ले लिया है, या फिर अंडर रूट फिफ्टीन एक्स ले लिया है, या फिर मैंने ले लिया यहाँ पे अंडर रूट टू वाई ले लिया हमने। कुछ भी आप यहाँ पे नंबर चेक कीजिए। देखो फोर, फोर को हम क्या लिख सकते हैं, फोर को हम ऐसे लिख सकते हैं फोर इंटू एक्स की पावर जीरो। अभी आप बोल सकते थे ना फोर को देके कि मैम यहाँ पे आपने कोफिशिएंट तो यूज कर लिया लेकिन हमारे पास वेरिएबल तो नहीं है, यहाँ पे वेरिएबल है लेकिन वेरिएबल की पावर कितनी है हमारे यहाँ पे जीरो। तो इसको भी हम क्या बोलेंगे, टर्म बोलेंगे। ये किसका प्रोडक्ट है हमारा, कोफिशिएंट का और वेरिएबल का। उसके बाद सेम ये भी क्या हमारे पास टर्म है, यहाँ पे कोफिशिएंट है वेरिएबल है, कोफिशिएंट है वेरिएबल है, कोफिशिएंट है और वेरिएबल है। यहाँ पे भी हमारे पास क्या है, ये कोफिशिएंट है अंडर रूट के फॉर्म में और ये क्या हमारे पास वेरिएबल है, ये भी कोफिशिएंट है आपका और ये क्या है वेरिएबल है। तो ये सारे के सारे एग्जाम्पल किसके हैं, टर्म्स के।
सारे के सारे क्या हैं हमारे पास, टर्म्स। अब उसके बाद कि जो भी आपके टर्म्स हैं उसको क्या करना है, आपको चेन की फॉर्म में जोड़ना है। चेन की फॉर्म में जैसे मैंने ले लिया, यहाँ पे लिख दिया मैंने यहाँ पे nine x plus four, nine x plus four, एक टर्म हमारे पास ये हो गई, और दूसरी टर्म क्या हमारे पास फोर, अभी चेक किया था हमने, नाइन एक्स भी एक टर्म है और फोर भी एक टर्म है, इन दोनों को हमने किस साइन से जोड़ दिया है, प्लस साइन से, तो इसको हम क्या बोलेंगे, पॉलिनोमियल। जब भी, भी हमारे टर्म्स प्लस, यहाँ पे इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं नाइन एक्स माइनस फोर, ये भी क्या हमारे पास एक पॉलिनोमियल। तो जब भी, भी हमारे जो टर्म्स हैं पॉजिटिव या नेगेटिव साइन से जो जुड़ी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, polynomials. तो किसके एग्जाम्पल है, polynomials के। अब हम करेंगे कि हमारे जो polynomials हैं on the basis of number of terms वो कितने टाइप्स के हैं। Types of polynomials on the basis of number of terms, number of terms के बेसिस पे। Types of polynomials on the basis of number of terms, number of terms के बेसिस पे जो हमारे polynomials है वो कितने टाइप के हैं। अब देखो आपको ये ट्राई करना है, ये जैसे मैंने फर्स्ट लिख दिया यहाँ पे, वही लिख दिया मैंने यहाँ पे लिख दिया नाइन एक्स, और दूसरा मैंने लिख दिया यहाँ पे नाइन एक्स प्लस फोर, और तीसरा मैंने यहाँ पे लिख दिया है nine x square plus nine x plus four, और उसके बाद मैंने लिख दिया यहाँ पे nine x cube plus nine x plus nine. ये मैंने यहाँ पे चार एग्जाम्पल ले लिए हैं। अब देखो इसके अंदर आप चेक करो, एक टर्म है हमारे पास और हमें किसके बेसिस पे बताना है, polynomials को, नंबर ऑफ टर्म्स के बेसिस पे। अगर हमारी एक ही टर्म है तो उस पॉलिनोमियल को, ये सारे ही polynomials हैं हमारे, लेकिन हम इसको डिफरेंशिएशन किसके बेसिस पे कर रहे हैं, नंबर ऑफ टर्म्स के बेसिस पे। यहाँ पे हमारे पास एक ही टर्म है तो एक के लिए हम यूज करते हैं मोनोमियल, क्या है ये, मोनोनोमियल। उसके बाद हमारे पास कितनी टर्म है यहाँ पे, binomial. उसके बाद यहाँ पे हमारे पास कितनी टर्म है, एक दो और तीन, इसको हम क्या बोलते हैं, trinomial. किसके बेसिस पे कर रहे हैं हम ये क्लासिफिकेशन polynomials की, on the basis of number of terms. उसके बाद नेक्स्ट चेक कीजिए आपके पास कितने हैं यहाँ पे, एक दो तीन, तीन ही टर्म है आपके पास, तो यहाँ पे एक और लिख लेते हैं हम nine x square nine x plus nine. तो यहाँ पे हमारे पास कितनी टर्म है, तीन से ज्यादा है क्योंकि trinomial का एग्जाम्पल हम पहले ले चुके थे, एक दो तीन चार, चार टर्म है, तो more than three, more than three terms को हम क्या बोलते हैं हमेशा, उसको हम क्या बोलेंगे, polynomials ही बोलते हैं उसको, polynomials. ये क्या है, मोनोमियल है, binomial है, trinomial है, और ये क्या है यहाँ पे हमारा मोर देन थ्री more than three terms, so it is polynomial. सारे ही polynomials हैं हमारे, लेकिन हमने क्लासिफिकेशन किया है on the basis of number of term. उसके बाद अभी आपने देख लिया कोफिशिएंट है, एक वेरिएबल है। जो भी हमारे वेरिएबल की पावर होती है, जो भी हमारा वेरिएबल, जैसे हमारे पास ये वेरिएबल था और वेरिएबल की पावर इसमें आपको कितनी नजर आ रही है, वन है, ये वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, जीरो भी हमने हमने यहाँ पे देखा था, जो टर्म है, जो वेरिएबल है उसकी पावर जीरो भी हमने चेक किया है। तो जो हमारे वेरिएबल्स की पावर है उसके बेसिस पे जो हमारे polynomials हैं उसको भी हम आगे फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं। तो जो वेरिएबल की पावर है, वेरिएबल की पावर को जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया है वन, ठीक है, तो ये क्या है, इसकी डिग्री बोलते हैं इसको। हम क्या बोलते हैं, वेरिएबल की पावर को बोलते हैं हम डिग्री। तो यहाँ पे लिख दें हम, जो मान लिया यहाँ पे हमने ले लिया फोर एक्स टू लिख दिया हमने यहाँ पे, तो ये टू क्या है हमारा, टू क्या है हमारी डिग्री, टू क्या है, डिग्री है। तो ये क्या है, कोफिशिएंट है, ये क्या है, वेरिएबल है। और जो भी वेरिएबल की पावर है, जो भी वेरिएबल का एक्सपोनेंट है, उसको हम क्या बोलते हैं, डिग्री बोलते हैं। तो बेसिस करेंगे हम डिग्री के बेसिस पे polynomials के टाइप। तो डिग्री के बेसिस पे भी हमारे polynomials के फर्दर टाइप्स हैं, वो चेक करते हैं अभी हम। Types of polynomials of polynomials on the basis of degree, degree के बेसिस पे। अब जैसे देखो अभी हमने एग्जाम्पल लिखा था, वही एग्जाम्पल हम ले रहे हैं, नाइन एक्स लिखा था, एक हमने यहाँ पे लिख दें nine x square plus nine x, और तीसरा हमने यहाँ पे लिख दिया nine x cube plus nine x plus nine. अब देखो यहाँ पे एक ही टर्म है, मोनोनोमियल तो है ये, लेकिन हमें यहाँ पे किसके बेसिस पे चेक करना है, डिग्री के बेसिस पे। और डिग्री क्या होती है, जो भी हमारे पास वेरिएबल है उसकी पावर। यहाँ पे पावर क्या है, वन है। जब भी भी हमारे वेरिएबल की पावर वन होती है, मतलब जब भी भी हमारी डिग्री वन होती है, तो उस पॉलिनोमियल को हम क्या बोलते हैं, linear polynomials. क्या बोलते हैं उस पॉलिनोमियल को, linear polynomial. Linear polynomial का मतलब जब भी भी हमारे वेरिएबल की पावर क्या है, वन है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, linear polynomials. और एग्जांपल लिख लीजिए जैसे कि three x plus five, two x plus seven, nine y plus two, three z plus five, ये सारे क्या हमारे, देखो यहाँ पे हमारे पास जो वेरिएबल क्या है, यहाँ पे x है, उसकी पावर कितनी है, वन है, मतलब हमारे पास डिग्री वन है, तो ये क्या है, linear polynomials. यहाँ पे भी वेरिएबल चेक करो, x है वेरिएबल और उसकी पावर क्या है, वन है, ये भी क्या हमारा linear polynomials. यहाँ पे वेरिएबल क्या है, y है, उसकी पावर क्या है, वन है, ये भी linear polynomials. यहाँ पे वेरिएबल z है और इसकी पावर भी क्या हमारे पास वन है, तो ये भी कैसा हमारे पास linear polynomials. तो linear polynomials की पहचान आप किससे करेंगे, डिग्री से चेक करेंगे। जितनी भी डिग्री है, अगर डिग्री वन है तो आपकी कैसी पॉलिनोमियल हो जाएगी, linear polynomial. अब उसके बाद दूसरा चेक करें एग्जांपल, इसमें चेक करें जो वेरिएबल हमारे पास सेम ही है, वेरिएबल वेरिएबल एक ही हमारे पास, इसको हम वन वेरिएबल बोलते हैं, पॉलिनोमियल इन वन वेरिएबल। अब यहाँ पे जो वेरिएबल की हाईएस्ट डिग्री चेक करो आप, हाईएस्ट डिग्री कितनी है हमारे पास, हाईएस्ट डिग्री हमारे पास टू है। यहाँ पे चेक करेंगे आप हाईएस्ट डिग्री कितनी है हमारे पास, यहाँ पे टू है। तो जब भी, भी हमारे वेरिएबल की हाईएस्ट डिग्री टू प्रेजेंट हो किसी भी पॉलिनोमियल के अंदर, तो उस पॉलिनोमियल को हम क्या बोलते हैं, क्वाड्रेटिक। क्या बोलते हैं उस पॉलिनोमियल को, quadratic polynomial. क्वाड्रेटिक का मतलब ही क्या होता है, स्क्वायर। मतलब इसके अंदर जो हमारे पास डिग्री होगी वो हमेशा किस फॉर्म में होगी, स्क्वायर की फॉर्म में होगी, तो उसको क्या बोला जाता है, quadratic polynomial. अब और एग्जाम्पल लिख लीजिए quadratic polynomial के, जैसे कि हमारे पास है three x square plus two x plus five या फिर two x square plus four x plus six. कोई भी आप यहाँ पे इक्वेशन चेक कर सकते हैं। देखो इसके अंदर देखो जो हमारे पास जो हाईएस्ट डिग्री है वेरिएबल की वो क्या है, टू है। यहाँ पे भी जो हाईएस्ट डिग्री है वेरिएबल की वो क्या है, टू है। तो कैसे पॉलिनोमियल है हमारे पास, इसको बोलते हैं quadratic polynomial. अब उसके बाद थर्ड देखिए आप, थर्ड में क्या आपके पास जो वेरिएबल है आपने चेक किया, यहाँ पे वेरिएबल यहाँ पे वेरिएबल, हाईएस्ट डिग्री कितनी है हमारे पास, थ्री है। हाईएस्ट डिग्री क्या है, थ्री है। तो ये भी हमारे पास कैसा पॉलिनोमियल हो जाएगी, जिसकी हाईएस्ट डिग्री थ्री हो उस पॉलिनोमियल को हम क्या बोलते हैं, cubic polynomial. क्या बोला जाता है उसको, cubic polynomial. तो कितने टाइप्स हो गए हमारे डिग्री के बेसिस पे, linear polynomials अगर डिग्री हमारी वन हो, quadratic polynomial अगर हमारी पॉलिनोमियल की डिग्री टू हो, और cubic polynomial अगर हमारे पॉलिनोमियल की हाईएस्ट डिग्री कितनी हो, थ्री हो, तो उसको हम क्या बोलेंगे, polynomials. अब मैं यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल देती हूँ आपको, जिससे आपको पता चलेगा कि जो जो हमने नंबर्स लिखे हैं उसमें हम सेपरेट कर रहे हैं कि कौन से हमारे polynomials हैं और कौन से polynomials नहीं है। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है two x square plus three x minus two by five, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिख दिया वाई स्क्वायर माइनस टू, उसके बाद नेक्स्ट मैंने लिखा है यहाँ पे अंडर रूट थ्री एक्स, उसके बाद नेक्स्ट हम यहाँ पे लिख रहे हैं कि अंडर इसमें हम अंडर रूट एक्स ले लेते हैं, टू अंडर रूट एक्स, उसके बाद four under root x plus five. जैसे हमने यहाँ पे कुछ एक एग्जाम्पल ले लिया, इसमें हमें चेक करना है कि इनमें से कौन सा हमारा पॉलिनोमियल है और कौन सा हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। एक दो एग्जाम्पल और लिख लेते हैं, one by x plus one या फिर रूट एक्स प्लस टू। अब देखो सबसे पहले चेक करो, यहाँ पे हमारे पास वेरिएबल क्या है, x है, और उसकी हाईएस्ट पावर कितनी है, टू है। पॉलिनोमियल तो है ये, ठीक है, ये पॉलिनोमियल तो है, ठीक है, और पॉलिनोमियल में भी कौन सा टाइप है इसका, जिसकी हाईएस्ट डिग्री टू हो तो उसको हम क्या बोलते हैं, quadratic polynomial. पॉलिनोमियल है और कौन सा पॉलिनोमियल है ये, क्वाड्रेटिक। उसके बाद सेकंड चेक करें, यहाँ पे भी क्या हमारे पास y है, y हमारे पास एक वेरिएबल है और इसकी हाईएस्ट डिग्री कितनी है हमारे पास, टू है, तो ये भी क्या हमारे पास क्वाड्रेटिक quadratic polynomial.
उसके बाद हमारे पास रूट थ्री एक्स, यहाँ पे भी हमारे पास वेरिएबल, हमें वेरिएबल की पावर चेक करनी है। वेरिएबल की पावर कितनी है यहाँ पे वन है, तो वेरिएबल की पावर वन है। इसके आगे जो भी आपके नंबर्स है ना, जो आपके कोफिशिएंट है, वो होल नंबर्स में से कुछ भी हो सकते हैं आपके, जैसे कि आपका रियल नंबर में से भी कुछ भी हो सकते हैं आपके, अंडर रूट की फॉर्म में भी हो सकते हैं आपके। अब यहाँ पे चेक करें आप तो ये भी हमारा कैसा है, लेकिन यहाँ पे पावर कितनी है, हाईएस्ट डिग्री कितनी है हमारे पास वन है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, linear polynomial. उसके बाद नेक्स्ट चेक करो, इसमें इसमें देखो आप जो x है इसका मतलब क्या है, x को स्क्वायर रूट की फॉर्म में लिखा गया है। स्क्वायर रूट का मतलब क्या है, x की पावर वन बाय टू। लेकिन आपको एक चीज का ध्यान रखना है, कोई भी पॉलिनोमियल हमारे पास जो पावर की फॉर्म में होती है वो किस फॉर्म में होती है, हमारे पास होल नंबर्स की फॉर्म में होती है। मतलब जो भी हमारी डिग्री है, डिग्री हमेशा किस नंबर के अंदर होनी चाहिए, होल नंबर के अंदर। अगर डिग्री हमारे फ्रैक्शंस में आ जाती है, डेसिमल्स में आ जाती है, तो उसको पॉलिनोमियल नहीं बोला जाता। मतलब इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं टू एक्स होल पावर कितनी है हमारे पास टू। अब हमारे पास वेरिएबल क्या है, x है, और वेरिएबल की पावर कितनी आ गई हमारे पास one by two. One by two को हम क्या लिख सकते हैं, x की पावर जीरो पॉइंट फाइव। तो x की पावर जीरो पॉइंट फाइव का मतलब क्या है आ, कि जो हमारे पास जो वेरिएबल की जो डिग्री आई है वो हमारे पास किस नंबर में आई है, वो हमारे पास आई है डेसिमल्स की फॉर्म में। और डेसिमल्स की फॉर्म में हम कभी भी जो है डिग्री है वो उसको चेक नहीं करते, कभी भी डिग्री मानी नहीं जाती अगर डेसिमल की फॉर्म में है। तो इस नंबर को इस नंबर को हम क्या बोल सकते हैं कि जो ये हमारा नंबर है, ये हमारा नंबर क्या है, पॉलिनोमियल नहीं है, ये नंबर हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। मतलब आपको हमेशा वेरिएबल की पावर चेक करनी है। अब देखो यहाँ पे भी चेक करो, यहाँ पे भी हमारा वेरिएबल क्या है, रूट एक्स है, स्क्वायर रूट एक्स है, और इसका स्क्वायर रूट एक्स सोल्व करोगे तो वन बाई टू आएगा। इसका मतलब जो हमारे पास डिग्री है वो किस में आ गई है, डेसिमल्स के फॉर्म में आ गई है, तो ये नंबर भी हमारे पास क्या है, पॉलिनोमियल नहीं है। उसके बाद इसमें one by x plus one है, तो यहाँ पे बाय के फॉर्म में है, तो मतलब इसको अगर हम सोल्व करेंगे तो भी डेसिमल के फॉर्म में ही आएगा हमारा, तो ये भी हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। यहाँ पे भी x हमारा किसकी पावर फॉर्म में है, स्क्वायर रूट की फॉर्म में है, तो ये क्या हमारा पॉलिनोमियल नहीं है। देखो एग्जाम में कैसे क्वेश्चन किए जाते हैं, एग्जाम में आपसे एक नंबर का क्वेश्चन यहीं से निकल के आता है आपका कि इसमें से आपको जैसे चार ऑप्शन दे देंगे, आपको उससे पूछेंगे कि इनमें से कौन सा पॉलिनोमियल नहीं है, या फिर इस तरह से दे देंगे आपको कि इनमें से कौन सा पॉलिनोमियल है। तो पॉलिनोमियल के लिए एक तो आपका क्या है, कभी भी जो x है आपका जो वेरिएबल है उसके ऊपर स्क्वायर रूट नहीं होना चाहिए आपका, कभी भी आपका जो वेरिएबल है वो डिवीजन की फॉर्म में नहीं होना चाहिए, बाय की फॉर्म में नहीं होना चाहिए आपका। जैसे कि अब मैं यहाँ पे एक और लिख दूं one by x plus two plus three, अब ये भी क्या आपका, ये भी क्या है आपका डिवीजन की फॉर्म में है ना, आपका जो वेरिएबल है वन बाय की फॉर्म में है, वन बाय एक्स की फॉर्म में है, तो ये भी आपका वेरिएबल नहीं है। तो ये सारे आपके वेरिएबल्स नहीं है यहाँ से। और बाकी अगर आपको अगर जो वेरिएबल्स हैं, सॉरी ये polynomials नहीं है, ये सारे आपके polynomials नहीं है, not polynomials.
क्योंकि जो हमारा वेरिएबल है उसकी पावर हमारे पास किस नंबर में होनी चाहिए, अगर होल नंबर में आती है तो ही हमारा जो पॉलिनोमियल होगा, अगर होल नंबर में नहीं आती वेरिएबल की पावर तो हमारा होल नंबर में ना आने की वजह से वो पॉलिनोमियल नहीं होगा। तो पॉलिनोमियल कौन से होते हैं, polynomials कौन से होंगे हमारे, जिनके अंदर क्या होगी, जो हमारा वेरिएबल है उसकी पावर क्या होगी, हमेशा ऑलवेज होल नंबर। वही हमारे क्या होंगे पॉलिनोमियल। जो पॉलिनोमियल के अंदर इस पॉइंट को आप याद रख लेंगे, जो वेरिएबल्स होंगे हमारे हमेशा उनकी जो वैल्यू है वो हमेशा क्या होगी, होल नंबर। होल नंबर मतलब हमारी कहाँ से शुरू होगी, जीरो हो सकता है, one two three up to infinity, ये हमारा कोई भी नंबर हो सकता है। अब उसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके अंदर कि जो जीरोज हैं पॉलिनोमियल की वो क्या होती हैं। नेक्स्ट क्या टॉपिक है हमारा, जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल। जो नेक्स्ट इसके बाद जो हमारी एक्सरसाइज है उसके अंदर क्या हमें जीरोज ही निकालने हैं, zeros of polynomial. Zeros of polynomial का मतलब क्या है, अब जैसे हमारे पास कोई भी पॉलिनोमियल है, जैसे कि अभी हमने लिख लिया हमारे पास है x plus two, क्या है हमारे पास polynomial, x plus two polynomial है हमारे पास, linear Polynomials है ये। इसके अंदर क्या है कि आपको ना इसको पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल पुट करना है। इस पॉलिनोमियल को आपको क्या निकालना है, जीरो के इक्वल पुट करना है। जीरो के इक्वल कब आएगा ये, जब यहाँ पे हम x की वैल्यू कितनी रख देंगे, माइनस टू रख देंगे। रख के देख लो, minus two plus two is equal to zero. तो जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल का मतलब क्या है कि आपको जो भी पॉलिनोमियल दिया गया है उसको आपको जीरो के इक्वल करना है, और वो जीरो के इक्वल कब होगा, जब आप वेरिएबल की पावर कुछ ऐसे रखेंगे, वेरिएबल की वैल्यू ऐसे रखेंगे जो क्या कर देगा, उस पूरे पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल कर देगा। तो जीरो ऑफ पॉलिनोमियल की डेफिनेशन लिख लीजिए क्या है, मतलब आपको क्या करना है, कोई भी इक्वेशन जीरो का मतलब क्या है कि उस इक्वेशन की, उस पॉलिनोमियल की वैल्यू क्या कर दी गई है, जीरो कर दी गई है, वेरिएबल की वैल्यू को पुट रख के, पुट करके कोई भी वैल्यू उसको क्या कर दिया गया है, इक्वेशन को जीरो कर दिया गया है। अब जीरो ऑफ पॉलिनोमियल की डेफिनेशन क्या है, a zero of polynomial, a zero of polynomial is the value, ये वैल्यू है किसकी वैल्यू, वेरिएबल की। ये क्या है हमारे पास, वेरिएबल की, वेरिएबल की वैल्यू है ये, फॉर which, जिसके लिए जो वैल्यू होगी आपकी पॉलिनोमियल की, इस पूरे पॉलिनोमियल की जो वैल्यू होगी वो किसके इक्वल हो जाएगी, जीरो के equal. For which the value of polynomial becomes zero. जो पॉलिनोमियल की वैल्यू हो क्या हो जाएगी, जीरो। मतलब इसमें आपको क्या चेक करना है, आपको चेक करना है कि हम वेरिएबल की जगह पे क्या वैल्यू पुट करें ताकि जो हमारा पॉलिनोमियल है वो पूरा का पूरा क्या बन जाए, जीरो बन जाए। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल। अब उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, नेक्स्ट टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे geometrical meaning of zeros of polynomial. इसके अंदर हम ग्राफ पे शो करेंगे जो हमारे पास लीनियर इक्वेशन है या फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, उसको ग्राफ के थ्रू हम निकाल लेंगे कि कितनी हमारे पास जीरोस हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा यहाँ पे, geometrical meaning of meaning of the zeros of polynomials, zeros of polynomial. जैसे कि हमने क्या कर लिया, अभी एक इक्वेशन ली थी हमने x plus two, हमने x plus two ले लिया है, x plus two. इसमें हमें क्या करना है, ग्राफ के ऊपर इसकी वैल्यू पुट करेंगे हम। आपको पता है कि जो ग्राफ है उस पर दो एक्सिस लेते हैं, एक एक्स एक्सिस लेते हैं, एक वाई एक्सिस लेते हैं, दो कोऑर्डिनेट्स यूज करने पड़ते हैं हमें। तो हमें यहाँ पे एक एक्स कोऑर्डिनेट हमने इस पॉलिनोमियल के अंदर ले लिया है, तो हम इसको किसके इक्वल पुट करेंगे, वाई के इक्वल पुट करेंगे, क्योंकि हमें दो एक्सिस की जरूरत पड़ती है, दो कोऑर्डिनेट्स की जरूरत पड़ती है। तो इसमें हमें क्या चेक करना है कि हम एक्स की वैल्यू क्या रखें, ठीक है, या फिर y की वैल्यू क्या रखें कि हमारे जो यहाँ से जो हम ग्राफ है, ग्राफ से जीरोस को निकाल पाए। अब देखो सबसे पहले क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक टेबल बना लेते हैं। ये किया भी होगा आपने नाइन्थ क्लास के अंदर। आपको अलग अलग वैल्यूज रखनी है। सबसे पहले मान लिया हमारे पास हमने रख दिया x की वैल्यू जीरो, यहाँ पे x coordinate लिख लेते हैं, y coordinate. X की वैल्यू हमने यहाँ पे कितनी रखी है, जीरो। यहाँ पे सोल्व करो, जीरो रखी, zero plus two, y is equal to two, y कितना आ गया हमारे पास टू। अगर हमने x की वैल्यू क्या रखी है, जीरो रखी है। अगर हम x की वैल्यू क्या रखें, वन, यहाँ पे वन रखेंगे हम, वन प्लस टू कितना हो जाएगा हमारे पास, थ्री। अब उसके बाद x की वैल्यू हम क्या रखें, x की वैल्यू मान लिया कि हमने देखो यहाँ पे जीरो कब आएगा, y is equal to zero कब होगा, ये इक्वेशन जीरो के इक्वल कब होगी, जब यहाँ पे हमारे पास प्लस टू, हम यहाँ पे कितना रख दे, माइनस टू। अगर x की वैल्यू हम माइनस टू रखेंगे, minus two plus two, y कितना हो जाएगा हमारा जीरो। यहाँ पे आप कोई भी वैल्यू पुट करके देख सकते हो। जो अभी हमने इक्वेशन ली है ये किसके लिए लिया है हमने, लीनियर इक्वेशन के लिए। लीनियर इक्वेशन के लिए अभी हम ग्राफ चेक करेंगे, कैसी इक्वेशन है हमारी ये, लीनियर इक्वेशन। क्योंकि लीनियर इक्वेशन में आपको पता है कितने जो वेरिएबल होते हैं, कितनी डिग्री होती है वेरिएबल की हमारी, वन डिग्री।
अब इसको हम ग्राफ पे प्लॉट करेंगे। जैसे कि हमारे पास ये ग्राफ है, ग्राफ पे हमने यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स ड्रॉ किए हुए हैं। ये हमारे पॉजिटिव हुए होंगे एक्स एक्सिस के, ये वाई एक्सिस के पॉजिटिव होंगे, ये एक्स एक्सिस के नेगेटिव होंगे और ये हमारे वाई एक्सिस के नेगेटिव कोऑर्डिनेट्स हैं। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, सबसे पहले आप चेक करो आपको x की वैल्यू कितनी गिवन है, जीरो है, और y की वैल्यू कितनी है, टू है। तो इसको प्लॉट कीजिए आप, क्या है, x zero यहाँ पे होगा और y की वैल्यू टू कहाँ पे होगी आपकी, यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने एक पॉइंट लगा लिया, x कितना हमारा यहाँ पे जीरो और y कितना हमारे यहाँ पे टू, ये पॉइंट आ गया आपका। उसके बाद सेकंड क्या आपकी x की वैल्यू वन, x की वैल्यू वन यहाँ पे है और y की वैल्यू कितनी है आपकी थ्री, y की वैल्यू थ्री कहाँ पे आपकी, यहाँ पे है। x की वैल्यू वन और y की वैल्यू कितनी है आपकी थ्री, तो यहाँ पे वन और थ्री लिख दिया हमने। उसके बाद नेक्स्ट के आपके पास x की वैल्यू कितनी है आपके पास माइनस टू और y की वैल्यू कितनी है आपकी जीरो। देखो x की वैल्यू है आपके पास माइनस टू, ये x axis ही है हमारी, माइनस टू हमारा यहाँ होगा और y की वैल्यू जीरो भी हमारी इसी एक्सिस, क्योंकि यहाँ पे हमारा क्या होता है x भी जीरो होता है और y भी क्या होता है हमारा जीरो। तो यहाँ पे तो यहाँ पे क्या है हमारा x कितना है माइनस टू है और y कितना हमारा यहाँ पे जीरो है। अब जो हमारे पास ये पॉइंट्स आए हैं, इन पॉइंट्स को हमें क्या करना है, मैच करना है, इनको मीट करवाना है। जब इसको हम, सॉरी ये बाय मिस्टेक लग गया यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे जो हमारे पास जो, अब देखो जो हमारे पास ये क्या था x plus two था, ये एक पॉलिनोमियल था। अब हमने क्या कर दिया, इस पॉलिनोमियल में x और y की वैल्यू पुट करके हमने इसको क्या कर दिया, ग्राफ पे प्लॉट कर दिया। ग्राफ पे क्या कर दिया हमने, इसको प्लॉट कर दिया। एक पॉइंट हमारा ये आ गया, एक पॉइंट ये आ गया और एक पॉइंट ये आ गया। अब आप चेक करो कि x axis पे हमारे कितने ऐसे पॉइंट्स आए हैं जहां पे पॉलिनोमियल ने x axis को कट किया है। देखो पॉलिनोमियल ये हमारे पास है, यहाँ पे हमारे पास हमें एक ही पॉइंट ऐसा नजर आ रहा है, एक ही पॉइंट ऐसा नजर आ रहा है जहां पे ये पॉलिनोमियल एक्स एक्सिस को क्या कर रही है, कट कर रही है या फिर टच कर रही है। तो इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, जीरो ऑफ पॉलिनोमियल। और जीरो ऑफ पॉलिनोमियल हमने किस इक्वेशन के लिए निकाला है, लीनियर इक्वेशन के लिए। तो आप हमेशा याद रखेंगे, हम यहाँ पे कितने भी पॉइंट्स ड्रॉ कर लेते, लेकिन जो हमारा यहाँ पे जो कोई ये जो हमारा पॉलिनोमियल है बस वो एक ही पॉइंट पे कट करेगा। मतलब हमारा जो लीनियर इक्वेशन है उसके कितने जीरोज हो सकते हैं, लीनियर इक्वेशन के कितने जीरोज हो सकते हैं, only one zero. Linear equation के कितने जीरो रखे जाएंगे, हमेशा वन जीरो। तो यहाँ पे रख लीजिए, आपने क्या पुट किया था, zero two one three minus two और जीरो। तो अगर आपको यहाँ से, अब देखो ग्राफ का फायदा क्या है, ज्योमेट्रिकली क्या है, अगर मान लिया हम ये पॉइंट ना लें और हमारे पास ये दो ही पॉइंट आए और अगर हम स्ट्रेट लाइन खींचे तो स्ट्रेट लाइन क्या करेगी, इस इस पॉइंट को कट करके जाएगी। तो इस पॉइंट को हम चेक कर सकते हैं, अभी तो हमने निकाल लिया था ये, लेकिन इसको बगैर निकाले भी इस पॉइंट को हम ग्राफ से चेक कर सकते हैं कि इस जो इक्वेशन हमें गिवन है, जो पॉलिनोमियल हमें गिवन है, इसके कितने जीरोस होंगे। तो इसके यहाँ पे ग्राफ को देख के आपको कितने जीरोस नजर आ रहे हैं, only one zero. X axis पे आपको चेक करना है कितनी बार कट किया है, एक ही बार कट किया है, तो हमारे यहाँ पे कितने जीरोस होंगे, ओनली वन जीरो। तो लीनियर इक्वेशन के हमेशा कितने जीरोस होते हैं आप याद करोगे, याद रखेंगे इसमें सिंगल या फिर वन जीरो।
लीनियर इक्वेशन के कितने जीरोस होंगे आपके, वन जीरो। उसके बाद सेकंड, ये हम ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन करेंगे। अभी लीनियर इक्वेशन के लिए क्या था, अभी हम करेंगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लिए। लिख लीजिए, पहले हम एक इक्वेशन लिख लेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर जो वेरिएबल है उसकी पावर, हाईएस्ट पावर कितनी होती है हमारी, टू। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले ली हमने यहाँ पे एक्स स्क्वायर, देखो आप वेरिएबल की हाईएस्ट पावर कितनी दिख रही है आपको, two, minus three x plus sorry minus four. ये हमने क्या ले ली है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले ली। अब इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अंदर भी हमें सेम इसी तरह से एक्स और वाई की वैल्यू को पुट करना है। एक्स की वैल्यू क्या आएगी या वाई की वैल्यू क्या आएगी जब हम रखेंगे इसको। अब देखिए यहाँ पे हमने क्या रखा x, यहाँ पे हम रखेंगे y। मतलब इस पूरे को हम क्या कर लेते हैं, y is equal to x square minus three x minus four. यहाँ पे अगर हम x की वैल्यू पुट करेंगे माइनस टू, यहाँ पे माइनस टू पुट करेंगे तो इसको सोल्व करके हमारे पास y की वैल्यू आ जाएगी सिक्स। अगर हम आपका पुट करके देख लेना है, चेक कर लेना आप, अगर x की वैल्यू हम यहाँ पे कितनी पुट करेंगे माइनस वन, तो y की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी जीरो। अगर x की वैल्यू हम जीरो पुट करेंगे तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास माइनस फोर। x की वैल्यू वन पुट की जाएगी तो हमारे पास जो y है उसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस सिक्स। इसी तरह से अगर हम x की वैल्यू कितनी पुट करेंगे, टू पुट करेंगे तो भी हमारे पास वैल्यू कितनी आएगी माइनस सिक्स। x की वैल्यू अगर हम थ्री पुट करते हैं, थ्री पुट करेंगे, थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, nine minus three into x की वजह क्या पुट करेंगे हम थ्री पुट करेंगे, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन और नाइन क्या हो गया आपका, ये प्लस का आएगा ये माइनस का आ जाएगा, कैंसिल हो जाएंगे, आपके पास क्या बचेगा ओनली माइनस फोर। अब इसी तरह हम x की वैल्यू कितनी पुट करेंगे, फोर पुट करेंगे, फोर फोर जा सिक्सटीन, ये सिक्सटीन हो जाएगा आपका, थ्री इंटू फोर ये कितना हो जाएगा आपका ट्वेल्व, तो sixteen minus twelve minus four ये कितना हो जाएगा आपका, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी जीरो, क्योंकि यहाँ पे four minus four is equal to zero. आप इस तरह से इसको सोल्व करके देख सकते हैं। यहाँ पे अगर हम वैल्यू कितनी पुट करेंगे फोर, तो यहाँ पे हमारे एक्स की वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी जीरो। अगर इसी तरह हम एक्स की वैल्यू पुट करेंगे फाइव, तो यहाँ पे आ जाएगी हमारी फाइव का square twenty five, twenty five minus fifteen कितना आ गया आपके पास टेन, और टेन माइनस फोर आ जाएगा आपके पास सिक्स। तो हमने क्या कर लिया है यहाँ पे एक्स एक्सिस के कोऑर्डिनेट्स और वाई एक्सिस के कोऑर्डिनेट्स को निकाल लिया है। अब इस इक्वेशन को हम प्लॉट करते हैं ग्राफ के ऊपर। ग्राफ से हमें चेक करना है। अभी देखो यहाँ से हम वैसे तो हम बता सकते हैं कि कब हमारी इक्वेशन x की वैल्यू जीरो, कब हमारी इक्वेशन जीरो हुई होगी। एक तो यहाँ पे जीरो हुई होगी हमारी इक्वेशन और एक यहाँ पे, जहाँ पे भी आपको जीरो वैल्यू नजर आ रही है, यहाँ पे हमारा एक जीरो निकला होगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, एक यहाँ पे निकला होगा। लेकिन अभी हमें इस वैल्यू से नहीं, हम ग्राफ पे प्लॉट करेंगे, फिर ग्राफ को चेक करेंगे हम एक्स एक्सिस पे कितनी बार कट किया है, उसके बेसिस पे हम क्या निकाल लेंगे, जीरो फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले आपके पास देखिए क्या क्या है आपके पास है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में से आपके पास है एक्स की वैल्यू कितनी है माइनस टू और वाई की वैल्यू कितनी है आपके पास सिक्स। तो इस पे पुट कीजिए, एक्स की वैल्यू है माइनस टू, यहाँ पे आपका माइनस टू और x है आपका माइनस टू, यहाँ आपका है माइनस टू और y कितना आपका सिक्स, सिक्स आपका यहाँ पे है, तो एक पॉइंट आपका यहाँ आएगा। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए माइनस टू और कितना आपका सिक्स। x को हम पहले लिखते हैं, x को हम पहले लिखते हैं, ये आपका पॉइंट कितना आएगा, यहाँ पे था आपका माइनस टू और x था, x था आपका माइनस टू और y था आपका सिक्स, तो टू और सिक्स हमने लिख लिया है कोऑर्डिनेट यहाँ पे। अब उसके बाद हमने यहाँ पे डॉट लगा लिया है। उसके बाद दूसरा चेक कीजिए, दूसरा क्या आपके पास माइनस वन और जीरो, x minus one कहाँ पे है आपका, यहाँ पे है और जीरो भी यहीं पे है आपका, तो दूसरा पॉइंट आपका ये हो गया। तो ये क्या आपका माइनस वन और जीरो, x को पहले लिखते हैं y को बाद में लिखते हैं। थर्ड पॉइंट चेक कीजिए, x zero है और y minus four है, x zero, x zero हमारा यहाँ पे होगा और y कितना है minus four, y minus four हमारा यहाँ होगा, तो ये आ गया आपका पॉइंट x zero और y कितना है माइनस फोर। उसके बाद x कितना है वन, ये है आपका एक्स वन और y कितना है माइनस सिक्स, ये है आपका माइनस सिक्स, तो ये आ गया आपका वन और माइनस सिक्स। उसके बाद नेक्स्ट है आपका x कितना है आपका टू है और y कितना है माइनस सिक्स, x आपका टू है और y कितना है माइनस सिक्स, तो ये आ गया आपका टू और माइनस सिक्स। नेक्स्ट है आपका x कितना है थ्री और y कितना है माइनस फोर, x three है और y कितना है माइनस फोर, तो ये आ जाएगा आपका x कितना है थ्री और y कितना है माइनस फोर है। उसके बाद x है आपका फोर और y कितना है जीरो, x है आपका फोर और y कितना है आपका जीरो, तो पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा x four है और y कितना है जीरो है। x है आपका फाइव और y है आपका सिक्स, x है आपका फाइव और y है आपका सिक्स, तो यहाँ पे लगेगा आपका, यहाँ लगेगा आपका डेसिमल सॉरी पॉइंट, यहाँ ये कितना है फाइव और सिक्स। तो हमने जितने भी हमारे पॉइंट्स निकाले थे, x और y की वैल्यूज निकाले थे, उन सारी वैल्यूज को हमने क्या कर दिया है, ग्राफ पे हमने उन वैल्यूज को रख दिया है। ग्राफ पे रखने के बाद अब क्या होगा, हमें ना क्या करना है, एक लाइन खींचनी है कि कैसे कैसे हमारे पॉइंट्स एक दूसरे को मीट कर रहे हैं यहाँ से, फिर उसके बाद आपका जाएगा आपका ये पॉइंट इसके पास, फिर उसके बाद आपका यहाँ पे, फिर आपका यहाँ पे, फिर है आपका यहाँ से यहाँ पे, फिर है आपका पॉइंट यहाँ पे, और यहाँ के बाद आपका यहाँ पे, यहाँ पे। अब देखो इस तरह के जो ग्राफ आते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, पैराबोला। क्या बोलते हैं इस तरह के ग्राफ को, पैराबोला, पैराबोलास बोलते हैं, जो कि जो आपको दिख रहे हैं इस तरह के ग्राफ होते हैं। अभी जो हमने पिछले वाला ग्राफ किया था वो हमारा कैसा आया था, straight line, straight line graph आता है। लेकिन जो हमारे लीनियर इक्वेशन के केस में आता है स्ट्रेट लाइन ग्राफ, लेकिन अगर हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, तो उसके केस में हमारा ग्राफ कभी भी लीनियर फॉर्म में नहीं आएगा। ये हमारा ग्राफ किस फॉर्म में आता है, पैराबोलास के फॉर्म में आता है। अब देखो अगर मान लिया हमें ये पॉइंट्स दिए गए हैं, जैसे मान लिया ये ग्राफ हमें ऑलरेडी प्लॉटेड देते और इस ग्राफ से पूछते हैं आपसे कि यहाँ पे कितनी जीरोज हैं इस इक्वेशन की, इस इक्वेशन कौन सी इक्वेशन थी हमारे पास, यहाँ पे इक्वेशन थी x square minus three x minus four. इस इक्वेशन की आपके पास कितनी जीरोस थी, यहाँ पे आप चेक करो एक्स एक्सिस पे कितनी बार कट किया गया है इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन ने, कितनी बार कट किया है पॉलिनोमियल ने, एक बार यहाँ पे कट किया है एक्स एक्सिस पे और एक बार यहाँ पे कट किया है। तो जितनी बार ये हमारा पॉलिनोमियल जो हमने ड्रॉ किया है, जितनी बार ये एक्स एक्सिस पे कट करता है उतने ही हमारे क्या होंगे यहाँ पे जीरोस होंगे। तो कितने जीरोस होंगे, टू जीरोस। कितने जीरोस आ गए हमारे पास यहाँ पे, टू जीरो। लिख दो कौन कौन सा जीरो है, एक तो वन और जीरो है आपका, और सेकंड कौन सा आपका, जब एक्स आपका फोर है और वाई कितना है, जीरो है। तो आपके पास यहाँ पे क्या आ गए हैं, टू जीरोस आ गए हैं। इसके अलावा कुछ एक और भी हमारे पास जो ग्राफ्स हैं जो कि मैं आपको बुक के अंदर शो करती हूँ। इस ग्राफ में जैसे कि आपने फर्स्ट ग्राफ, ये तो आपका लीनियर इक्वेशन का ग्राफ है जो भी हमने किया था लीनियर इक्वेशन का, और यहाँ पे आपको कितने पॉइंट्स पे कटिंग नजर आ रही है, एक्स एक्सिस पे एक ही पॉइंट पे। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि जो लीनियर इक्वेशन है वो हमेशा क्या करती है, ग्राफ को एक्स एक्सिस पे एक ही पॉइंट पे कट करती है। ये लीनियर इक्वेशन होगी। तो आपको ग्राफ भी कैसा नजर आ रहा है, स्ट्रेट लाइन। उसके बाद नेक्स्ट चेक कीजिए, नेक्स्ट के अंदर आपका क्या है, यहाँ पे चेक करो आपके पास पैराबोला आ गया है। पैराबोला में क्या आपका एक यहाँ पे कट किया गया है और एक यहाँ पे कट किया गया है। तो ये आपका कैसा हो गया है, ये हो गया आपका क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, जहाँ पे कितनी जीरोस आ गई आपके पास, टू जीरोस। उसके बाद नेक्स्ट है आपका जो ग्राफ आते हैं हमारे पास quadratic Polynomials के अंदर, वो तीन केसेस के अंदर आ सकते हैं। एक केस जिसके अंदर हमारे पास कितनी जीरो है, केस फर्स्ट देखिए आपका कितनी जीरोस हैं, टू जीरोस। अब देखो एक यहाँ पे कट किया एक्स एक्सिस पे इस पॉलिनोमियल ने, एक यहाँ पे कट किया, टू जीरो आ गया आपकी। यहाँ पे भी एक यहाँ पे कट किया गया और एक यहाँ पे कट किया गया, तो यहाँ पे भी कितने आपके टू जीरोस। और उसके बाद है दूसरा केस क्या आता है, दूसरे केस के अंदर ग्राफ हमारे सारे पैराबोलाज ही हैं। यहाँ पे चेक कीजिए एक्स एक्सिस पे यहाँ पे कितनी बार कट किया इस पॉलिनोमियल ने, एक ही बार कट किया, सिंगल कट किया है, तो यहाँ पे कितने जीरोस हैं हमारे, वन जीरो। यहाँ पे चेक कीजिए यहाँ पे भी कितनी जीरो है हमारी, वन जीरो। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ चेक कीजिए थर्ड केस जहाँ पे हमारी कोई भी जीरो नहीं हो आएगी, मतलब यहाँ पे हमारा जो ग्राफ है वो किसी भी एक्स एक्स एक्सिस पे एक किसी भी एक सिंगल पॉइंट पे कट नहीं करेगा। तो इसमें आप बोल सकते हो कि जो हमारे पास जो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसकी कोई भी जीरो नहीं होगी। चेक करो देखो एक्स एक्सिस पे कट किया है इन्होंने, कहीं पे कहीं पे भी नहीं कट किया, तो यहाँ पे क्या हमारा जो जीरो है पॉलिनोमियल का वो क्या है, नो जीरो, कोई भी जीरो यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे भी चेक कीजिए कहीं पे इसने एक्स एक्सिस पे कट किया है, नहीं किया है, तो यहाँ पे भी हमारी कितनी जीरोज है, कोई जीरो नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट हमें दी गई है पॉलिनोमियल, हमें दी गई है cubic polynomial. चेक करो आपके पास ये cubic polynomial, सॉरी ये आपको दी गई है cubic polynomial, ये है आपकी cubic polynomial जहां पे हमारे वेरिएबल की पावर कितनी दिख रही है आपको, थ्री डिग्री कितनी नजर आ रही है आपको, थ्री डिग्री। तो इसमें एक्स और वाई की वैल्यूज निकाल दी गई है। फिर इसके बाद जो ग्राफ प्लॉट किया गया है वहां पे चेक कीजिए आपके पास कितनी जीरोज आई हैं। यहाँ पे चेक करेंगे आप, एक जीरो ये है आपकी एक्स एक्सिस पे कट किया गया है, एक जीरो ये है और एक जीरो ये है। तो इस पॉलिनोमियल की कितनी जीरोज आई है हमारे पास, यहाँ पे आई है थ्री जीरोस। कितनी जीरो है यहाँ पे हमारे पास, एक दो और तीन। उसके बाद नेक्स्ट चेक कीजिए यहाँ पे कितनी जीरो हमारे पास, एक ही जगह पे कट किया गया एक्स एक्सिस को पॉलिनोमियल ने, एक ही जीरो है हमारे पास। यहाँ पे चेक करें एक यहाँ है कट और एक यहाँ है कट, तो टोटल कितनी जीरोज आ गई हमारे पास यहाँ पे, टू जीरोज।
उसके बाद इस एग्जाम्पल में चेक करो, आप इस एग्जाम्पल को खुद ट्राई करेंगे कि यहाँ पे कितनी जीरोज हैं। यहाँ पे चेक कीजिए, एक्स एक्सिस पे कहीं पे नहीं काटा गया है तो कोई भी जीरो नहीं है। यहाँ पे एक्स एक्सिस को दो पॉइंट पे काटा गया है तो दो जीरो है। यहाँ पे एक्स एक्सिस को एक, दो और तीन, तीन पॉइंट पे काटा गया तो तीन जीरो है। यहाँ पे एक्स एक्सिस को एक ही पॉइंट पे कट किया गया है तो इस पॉलिनोमियल की कितनी जीरो है, एक ही जीरो है। इस पॉलिनोमियल की भी कितनी जीरो है, एक ही जीरो है क्योंकि एक ही पॉइंट पे कट किया गया है। इस पॉलिनोमियल की एक, दो, तीन और चार, क्योंकि यहाँ पे एक्सिस को इस पॉलिनोमियल ने कितने पॉइंट्स पे कट किया है, चार पॉइंट्स पे, तो यहाँ पे कितनी जीरोज हैं हमारी, फोर जीरोज। अब है हमारी एक्सरसाइज टू पॉइंट वन। ये सारा एग्जाम्पल पोर्शन था हमारा। एक्सरसाइज टू पॉइंट वन के अंदर देखो अभी तो हमें जीरोस निकालनी भी नहीं है। इसका फायदा क्या है, जो हमने लिखा था ना geometrical meaning of zeros. Geometrical meaning of zeros का मतलब क्या है कि आपको ग्राफ दिए गए हैं और ग्राफ को बस देख के आपको ये बताना है कि जो भी हमारी इक्वेशन होगी, जो भी हमारा पॉलिनोमियल होगा, उसकी कितनी जीरोस पॉसिबल है, उसकी कितनी जीरोस पॉसिबल है। अब सबसे पहले देखिए आपको क्वेश्चन क्या है, the graph of y is equal to p x. P x का मतलब क्या है, पॉलिनोमियल हमारे पास p है और x क्या है उसका वेरिएबल है, मतलब हमें x axis पे चेक करना है, x axis पे कितने हमारे कट किए गए हैं पॉलिनोमियल ने, वही क्या होंगे हमारे जीरोस होंगे पॉलिनोमियल के। अब देखो इस इस ग्राफ के अंदर चेक कीजिए आप, क्या इस एक्स एक्सिस पे कोई भी कट है हमारे पॉलिनोमियल का, नहीं है, तो यहाँ पे क्या होगा, आप क्या लिख सकते हो, कोई भी जीरो नहीं होगी, नो जीरो, नो जीरो। उसके बाद सेकंड में चेक कीजिए कि यहाँ पे कट किया गया है एक्स एक्सिस पे, तो कितनी जीरो है इसकी, वन जीरो, कितनी जीरोस हैं, वन जीरो है ओनली। अब उसके बाद इस पे चेक कीजिए, इस पॉलिनोमियल ने एक यहाँ पे कट किया है, एक यहाँ पे कट किया है और एक यहाँ पे कट किया है, तो टोटल कितनी जीरोस हैं हमारे पास, थ्री जीरो। उसके बाद next question, fourth question check कीजिए, यहाँ पे हमारे जो पैराबोला आया है, जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन या जो भी हमारे पास पॉलिनोमियल है, वहां पे कितने कट किए गए हैं एक्स एक्सिस पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, तो टोटल कितनी जीरोस आ गई हमारे पास यहाँ पे, टू जीरोस। उसके बाद नेक्स्ट चेक कीजिए, यहाँ पे जो हमारे पास पॉलिनोमियल है उसने एक यहाँ कट किया है, एक यहाँ कट किया है, दो, तीन और चार, तो टोटल कितनी जीरोस होगी हमारी, फोर जीरोस। तो ये फायदा है, ग्राफ को देख के हम क्या कर सकते हैं, जीरोस बता सकते हैं एक्स एक्सिस पे कट चेक करने बस आपको। यहाँ पे चेक कीजिए वन, टू और थ्री, देखो यहाँ पे बस टच किया गया है, यहाँ पे भी टच किया गया है, यहाँ पे भी टच, मतलब जो पूरी लाइन हमारे नीचे तक नहीं आई है, बस ओनली टच किया गया है। टच करे या कट करे, देखो यहाँ पे तो पूरा क्या है, कट किया गया है, और यहाँ पे क्या ओनली यहाँ पे और यहाँ पे टच किया गया है। टच किया जाए एक्स एक्सिस को या कट किया जाए, दोनों ही सिचुएशन में वो क्या माने जाएंगे आपके जीरो। अब चेक करो, एक यहाँ पे है आपका कट, यहाँ पे टच है और यहाँ पे भी टच है, तो टोटल कितनी जीरोज है आपकी, three zeros. Two point two exercise हमारी यहाँ पे कंप्लीट हुई। आगे हम नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है उसमें करेंगे relationship between zeros and coefficient of polynomials. Thanks thanks for watching.